हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे reversible and irreversible adiabatic processes की। ओके, प्रीवियस वीडियो में हमने क्या किया था, आइसोथर्मल किया था, reversible and irreversible isothermal. So इस वीडियो में हम करेंगे एडियाबैटिक। ओके, सो ये वीडियो थोड़ा सा मीन्स लेंथी हो जाएगा। अगर क्वेश्चंस के लिए टाइम बचा, क्वेश्चंस भी काफ़ी आए हुए हैं। ओके, क्वेश्चंस काफ़ी हैं क्योंकि मैंने आपको बोला ही था आइसोथर्मल एंड एडियाबैटिक के मिक्स क्वेश्चंस आते हैं। वैसे अकेले एडियाबैटिक के भी काफ़ी आते हैं, इन दोनों के मिक्स भी काफ़ी आते हैं। ओके, सो क्वेश्चंस काफ़ी हो जाएंगे। सो अगर आज टाइम मिला तो हम इस वीडियो में ही कवर करेंगे। अगर ये वाली वीडियो ज़्यादा लेंथी ना हुई तो इस वीडियो में कवर करेंगे, अदरवाइज़ जो क्वेश्चंस की वीडियो होगी वो नेक्स्ट वीडियो होगी। ओके, सो एक बार आप आज टॉपिक क्लियर करो, कंसेप्ट क्लियर करो, इसके बाद अगर हो सका तो क्वेश्चंस आज ही करेंगे, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चंस करेंगे इसके। ओके, सो सबसे पहले हम देखते हैं reversible and irreversible adiabatic process. Yes, adiabatic process में क्या होता है, एडियाबैटिक प्रोसेस में आपकी जो हीट है, ओके, जो हीट चेंज होता है वो जीरो होता है। हीट आप चेंज नहीं कर सकते। ओके, हीट चेंज नहीं कर सकते आप, टेम्परेचर मीन्स कम कर कम हो जाएगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, लेकिन हीट में कोई भी चेंज नहीं आएगा। मीन्स एडियाबैटिक प्रोसेसेस में, एडियाबैटिक प्रोसेसेस में क्या होता है कि जो डी क्यू की वैल्यू है वो ज़ीरो होती है। ओके, एडियाबैटिक प्रोसेसेस में डी क्यू की वैल्यू ज़ीरो होती है। ओके, सो अगर हम डी क्यू की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो आपके पास डी क्यू किसके इक्वल होता है, according to first law of thermodynamics D Q is equal to D U minus W. So D Q तो ज़ीरो है, सो आपके पास डी यू किसके इक्वल आ जाता है, डब्ल्यू के इक्वल आ जाता है। D U is equal to W. Okay, आप कोई भी रिवर्सिबल एडियाबैटिक कर रहे हो या इरिवर्सिबल एडियाबैटिक कर रहे हो, एडियाबैटिक में होता क्या है, डी यू डब्ल्यू के इक्वल आ जाता है। ओके, आइसोथर्मल में क्या था, आइसोथर्मल में आपके पास डी you zero था, डी you zero था, डी क्यू माइनस डब्ल्यू के इक्वल था, बट यहाँ पे क्या है, डी क्यू जीरो है, D U and W equal है। सो अब देखो, अगर आपके पास एक्सपेंशन हो रही है या फिर कंप्रेशन हो रही है, अगर आपके पास, अब हम देखते हैं कि किस केस में टेम्परेचर इंक्रीज करेगा और किस केस में टेम्परेचर डिक्रीज करेगा। ओके, एक बार हम एक्सपेंशन का केस ले रहे हैं, एक बार हम कंप्रेशन का केस ले रहे हैं। एक्सपेंशन में क्या होगा, जो वॉल्यूम होता है वो इंक्रीज होता है, एक्सपेंशन में वॉल्यूम इंक्रीज होता है। और आप क्या कह सकते हो, जो डब्ल्यू है, डब्ल्यू क्या होता है एक्सपेंशन में नेगेटिव, ये हम पहले वीडियो में बात कर बात कर चुके हैं जब हम साइन कन्वेंशन किया था। ओके, डी यू, डी यू किसके इक्वल होता है, अगर हम आइडियल गैस की बात करें, डी यू किसके इक्वल होता है, सी वी डी टी के। अगर हम वन मोल ले रहे हैं तो सी वी डी टी के इक्वल होता है, is equal to W. Okay, so D T किसके इक्वल है, सपोज आपके पास जो फाइनल टेम्परेचर है वो टी एफ है, इनिशियल टेम्परेचर टी आई है, okay, is equal to W. अब देखो एक्सपेंशन के लिए जो डब्ल्यू की वैल्यू है वो क्या है, नेगेटिव, ये नेगेटिव है, इसका मीनिंग क्या है कि T F minus T I, ये क्या है आपके पास, नेगेटिव। अगर ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव कब होगा, जब टी आई ज़्यादा होगा टी एफ कम होगा, मीन्स आपके पास क्या होता है, टी आई ज़्यादा होता है टी एफ से। इसका मतलब क्या है, जब आप एडियाबैटिक एक्सपेंशन करोगे ना, ये हम एडियाबैटिक कर रहे हैं, ओके, ये हम क्या कर रहे हैं, एडियाबैटिक एक्सपेंशन कर रहे हैं। एडियाबैटिक एक्सपेंशन में जो हम बोल रहे हैं टेम्परेचर कम होगा या ज़्यादा होगा, आपके पास एडियाबैटिक में टेम्परेचर कम ज़्यादा होता है क्योंकि डी क्यू तो हम सेम ही रखते हैं, डी क्यू जीरो होता है, क्यू हम सेम ही रखते हैं। सो आपके पास टेम्परेचर गिर भी सकता है, टेम्परेचर राइज भी हो सकता है। जब आप एक्सपेंशन करोगे तो टेम्परेचर क्या होगा, गिरेगा। ओके, मीन्स टेम्परेचर जो आपका टी फाइनल होगा वो क्या होगा, कम होगा हमेशा टी इनिशियल से। Adiabatic एक्सपेंशन के केस में हमेशा टेम्परेचर गिरता है। ओके, टेम्परेचर हमेशा कम होता है। अगर हम कंप्रेशन की बात करें तो ऑब्वियसली यहाँ पे उल्टा हो जाएगा क्योंकि D W, D U W के इक्वल है, तो यहाँ पे क्या आ गया आपके पास, C V T F minus T I is equal to W. यहाँ पे हमारे पास डब्ल्यू क्या होता है, पॉजिटिव। हमें पता ही है डब्ल्यू पॉजिटिव होता है in case of compression. So W positive होता है means T F is greater than T I. यहाँ पे क्या होता है आपके पास, T final greater than T I होता है। आपके पास कंप्रेशन में टेम्परेचर का राइज होता है। अगर आप कंप्रेशन कर रहे हो, एडियाबैटिक कंप्रेशन कर रहे हो, तो टेम्परेचर हमेशा राइज करेगा। ओके, एक्सपेंशन में टेम्परेचर कम होगा, एडियाबैटिक कंप्रेशन में टेम्परेचर हमेशा राइज होगा। ओके, सो ये था हमारा टेम्परेचर का कि एडियाबैटिक एक्सपेंशन में एंड एडियाबैटिक कंप्रेशन में टेम्परे-, जो हमारा टेम्परेचर है वो कम होता है या इंक्रीज होता है। ओके, सो अब हम देख रहे हैं कि जो आपके पास, अ, ये जो हमारे पास है reversible adiabatic, okay, reversible adiabatic में, reversible adiabatic में जो आपके पास प्रोसेस है वो कौन गवर्न करता है, वो कौन गवर्न करता है, Poisson equation. Okay, Poisson equation. Poisson equation क्या है, जैसे आपने देखा ही था रिवर्सिबल आइसोथर्मल में हम क्या यूज़ कर रहे थे, अ, Boyle's law. Okay, Boyle's law use किया था ना, PV is equal to constant. वैसे ही आपके पास रिवर्सिबल एडियाबैटिक में क्या यूज़ होगा, poisson equation यूज़ होगी। ओके, poisson equation आपके पास क्या है, PV raise to power gamma is equal to constant. PV raise to power gamma is equal to constant, where gamma क्या है, गामा क्या है आपके पास, gamma is equal to CP upon CV. Okay, gamma क्या है आपके पास, CP upon CV. Gamma को हम एटॉमिसिटी ऑफ the gas भी बोलते हैं। ओके, गामा क्या है, heat capacity at constant pressure divided by heat capacity at constant volume. So अब देखो PV raise to power gamma is equal to constant है, इसको अगर आप पीवी को किसमें चेंज करोगे, टी और वी की टर्म्स में देखना चाहते हो तो वो क्या आ जाएगा, TV raise to power gamma minus one is equal to constant. और अगर आप पी टी की टर्म्स में देखना चाहते हो तो वो क्या आ जाएगा, P gamma T one minus gamma is equal to constant. Okay, P gamma T one minus gamma is equal to constant, T V raise to power gamma minus one is equal to constant, P V raise to power gamma is equal to constant. Okay, so देख, ये देखो आप क्या कर सकते हो, पी को, पी को हमने टी बनाना है, सो पी को आप क्या लिख सकते हो, P V is equal to R T होता है for ideal gases. Okay, so P को हम क्या लिख सकते हैं, आर टी अपॉन we. अगर आप पी को आर टी अपॉन we यहाँ पे लिखोगे तो आर टी अपॉन we आ जाएगा ना, आर टी अपॉन we आ जाएगा, आर तो कॉन्स्टेंट ही, आर तो कॉन्स्टेंट में चला गया, जो वी है नीचे वो ऊपर चला गया, V raise to power gamma minus one बन गया। ओके, अगर आप पी टी में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप क्या करोगे, यहाँ पे टी वी है या फिर यहाँ से देख लो, यहाँ पे पी वी है, वी की जगह आपको टी चाहिए, मीन्स आप वी को क्या पुट कर दोगे, R T upon P.
R T upon P put कर दोगे आप यहाँ पे, वो आपके पास रिलेशन देखना ये आ जाएगा। Okay, P gamma T one minus gamma is equal to constant. आप ऐसे कन्वर्ट कर सकते हो। वैसे आपको रिलेशन याद रखने हैं, P V gamma is equal to constant, T V raised power gamma minus one is equal to constant, P gamma T one minus gamma is equal to constant. Okay, so अब हम देखते हैं कि ये जो आप आइसोथर्मल कर रहे हो या फिर आप एडियाबैटिक कर रहे हो, किसमें आपका जो ये जो हमारी कर्व आती है, पीवी कर्व आती है, पीवी कर्व आती है ना, ये जैसे हमने आइसोथर्मल में किया था, आइसोथर्मल में ऐसी आती है, एडियाबैटिक में भी ऑब्वियसली ऐसी आएगी because PV raised power gamma is equal to constant है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, P is inversely proportional to V raised power gamma. वहाँ पे क्या था बॉयल्स लॉ में, आइसोथर्मल में क्या था, P is inversely proportional to V। यहाँ पे क्या है, P is inversely proportional to V raised power gamma. Okay, अब देखो यहाँ पे P V raised power gamma है, गामा क्या है आपके पास ग्रेटर देन वन होगा, क्योंकि गामा किसके इक्वल है, C P upon C V के। सी पी हमेशा ज़्यादा होती है सी वी से, हमने देखा ही था सी पी की वैल्यू सी वी से ज़्यादा होती है। हमने देखा हीट कैपेसिटी में ही, कि जो हीट कैपेसिटी कांस्टेंट प्रेशर है वो हमेशा ज़्यादा होगा heat capacity constant volume. I think आपको रीज़न पता है, अगर नहीं पता तो प्लीज़ जाके पहले वीडियो देखिए हीट कैपेसिटी वाली। Okay, gamma is greater than one. अब देखो गामा ग्रेटर देन वन है, सो मीन्स जैसे ही आप वॉल्यूम बढ़ाओगे, जैसे ही आप वॉल्यूम बढ़ाओगे तो ये जो नीचे वाली टर्म है ये अब ज़्यादा इंक्रीज होगी, ये अब ज़्यादा इंक्रीज होगी क्योंकि raise to power something positive आ गया। ओके, ये ज़्यादा इंक्रीज होगी मीन्स पी ज़्यादा डिक्रीज होगा। पहले क्या था, पी वी कांस्टेंट था बॉयल्स लॉ में, आइसोथर्मल में P V is equal to constant था, means P is inversely proportional to V. पहले आप वॉल्यूम बढ़ा रहे हो तो प्रेशर कम होगा, ये हम सबको देखने से पता चल रहा है। बट यहाँ पे भी आप अगर सेम ही वॉल्यूम बढ़ाओगे ना, यहाँ पे ये जो प्रेशर है वो ज़्यादा डिक्रीज होगा क्योंकि यहाँ पे V raise to power gamma आ गया, गामा क्या है, एक पॉजिटिव है। ओके, सो आप क्या करो, अगर आप ये कर रहे हो कि ये तो आइसोथर्मल का है, कि ये तो आइसोथर्मल का है, तो एडिया का क्या हो जाएगा, एडियाबैटिक में जैसे आप वॉल्यूम इंक्रीज करोगे जो प्रेशर है वो ज़्यादा डिक्रीज करेगा, वो जो इसकी जो आपके पास एडिया की कर्व आएगी वो ये आएगी, एडिया की कर्व ये आएगी। जब, जब आप वॉल्यूम इंक्रीज कर रहे हो प्रेशर तो डिक्रीज होगा ही, बट ज़्यादा डिक्रीज होगा एडिया के केस में। इसको हम क्या बोलते हैं कि जो आपके पास ये कर्व है, एडिया की जो कर्व है वो ज़्यादा स्टीपर है in comparison to isothermal. Okay, so हम बोल सकते हैं adiabatic curve, adiabatic PV curve is more steeper, is more steeper than isothermal PV curve. Okay, जो आपके पास एडिया की कर्व है वो ज़्यादा स्टीपर है इन कंपैरिजन टू आइसोथर्मल। या फिर आप क्या बोल सकते हो कि जो आपके पास स्लोप है, ओके, पीवी की ये जो आपके पास स्लोप है वो किस में ज़्यादा है, एडिया में ज़्यादा है। ओके, आप क्या बोल सकते हो, D P upon D V ADIA का, ओके, ये स्लोप है, ये स्लोप है D P upon D V, ये एडिया का ज़्यादा होगा D P upon D V iso.
Okay, D P upon D V adia हमेशा ज़्यादा होगा D P upon D V iso से। ओके, सो ये था हमारा कि कैसे होता है पीवी कर्व है जो एडिया की होती है वो ज़्यादा स्टीपर होती है in comparison to isothermal curve. Okay, so अब हम देखते हैं ये जो TV raise to power gamma minus one लिखा है ये कैसे होता है, मीन्स poisson equation कैसे आती है। ओके, ये हम poisson equation की डेरिवेशन कर रहे हैं, वैसे आपको डेरिवेशन की ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक बार हम देख लेते हैं कि जो TV raise to power gamma minus one है ये कैसे आया। Okay, TV raise to power gamma minus one कैसे आया। अब देखो आपको पता ही है कि डी यू किसके इक्वल है, सी वी डी टी के इक्वल है, और ये किसके इक्वल है, डब्ल्यू के इक्वल है। डब्ल्यू क्या होता है, minus P external D V, ये हम रिवर्सिबल का केस कर रहे हैं। Okay, minus P external D V means C V D T आपके पास किसके इक्वल आ गया, minus P external D V. Okay, P external ही पी इंटरनल होता है रिवर्सिबल के केस में, ये हमने पहले देख लिया। P external is equal to P internal, so means हम सी वी डी टी को क्या लिख सकते हैं, minus P D V. Okay, P को हम क्या लिख सकते हैं, R T upon V, minus R T upon V. Okay, so अब देखो मैं सी वी को इधर ले आती हूँ, टी को इधर ले आती हूँ, minus D T upon T is equal to minus R upon C V D V upon V, ये लिख लिया मैंने, कोई फर्क तो नहीं पड़ा। अब देखो अब हम क्या कर रहे हैं, ये क्या है, मैंने माइनस क्यों लगा दिया यहाँ पे, नहीं यहाँ पे माइनस नहीं, ओके ये आ गया। अब देखो हम क्या कर रहे हैं, इंटीग्रेट कर रहे हैं, इंटीग्रेट करने से यहाँ पे क्या आ जाएगा, लोन टी, टी वन से टी टू। ओके, यहाँ पे क्या आ जाएगा, minus R upon C V ln of V, V one से V two. Okay, so means ln of T two upon T one is equal to minus R upon C V ln of V two upon V one. Okay, so अब देखो आर अपॉन सी वी किसके इक्वल होता है, हमें पता है C P minus C V is equal to R होता है। हमने क्या किया, सी वी से डिवाइड कर दिया, C P upon C V minus one is equal to R. Okay, R upon C V, R upon C V, so R upon C V किसके इक्वल आ गया, गामा माइनस वन के। C P upon C V gamma ही होता है, गामा माइनस वन के इक्वल आ गया, हम इसको गामा माइनस वन भी लिख सकते हैं। लोन ऑफ, यहाँ पे क्या आ गया, ln of T two upon T one is equal to minus, यहाँ पे क्या आ गया आपके पास, ln of C P R upon C V को हमने क्या लिख लिया, gamma minus one. Okay, ln of V two upon V one. अब देखो C P minus C V को हमने आर लिखा था, C P upon C V minus one को आर अपॉन सी वी लिख लिया, आर अपॉन सी वी किसके इक्वल आ गया, गामा माइनस वन के। सो अब देखो जो ln of T two upon T one है ये किसके इक्वल आ गया, आप इसको क्या लिख सकते हो, आप इसको इसकी पावर में भी लिख सकते हो। So ln of V two upon V one raise to power, इसको आप वन माइनस गामा लिख लो एक बार। ओके, सो अब देखो इसका मीनिंग क्या है कि जो आपके पास T two upon T one है वो किसके इक्वल है, V two upon V one raise to power one minus gamma, one minus gamma. आप इसको उल्टा कर लो, V one upon V two लिख लो और ऊपर क्या कर दो आप, गामा माइनस वन कर दो।
Okay, so means ये किसके इक्वल आ गया, T one V one raise to power gamma minus one is equal to T two V two raise to power gamma minus one. इसका मीनिंग क्या है कि जो आपके पास T V raise to power gamma minus one है वो क्या है, एक कॉन्स्टेंट है। यही क्या है आपके पास poisson equation है। ओके, आप ऐसे ही यहाँ पे टी को पी में कन्वर्ट कर सकते हो, वो P V raise to power gamma is equal to constant आ जाएगा। सो ये था आपके पास poisson equation. अब हम देख रहे हैं जो आपके पास डब्ल्यू की वैल्यू होती है in case of reversible adiabatic. Okay, W की वैल्यू क्या होती है, अब देखो D U is equal to W होता है, ये हमने काफ़ी बार देख लिया, D U is equal to W होता है in case of reversible area. वैसे एडिया में होता है D U is equal to W, चाहे वो रिवर्सिबल हो चाहे वो इरिवर्सिबल हो, D U is equal to W. So means W is equal to N C V D T. Okay, W is equal to N C V D T. So इसको हम क्या लिख सकते हैं, एन सी वी, या सी वी किसके इक्वल होता है, अगर आप देखो W is equal to N C V D T हो गया। ओके, सी वी किसके इक्वल होता है, अगर आप सी वी की वैल्यू निकालो, C P minus C V is equal to R होता है। ओके, हमने देखा था कि जो आपके पास गामा माइनस वन था, गामा माइनस वन किसके इक्वल आया था, यस गामा माइनस वन किसके इक्वल आया था, आर अपॉन सी वी के। Okay, so means R upon C V के इक्वल आया, सी वी किसके इक्वल है, R upon gamma minus one. C V किसके इक्वल है, R upon gamma minus one. So हम यहाँ पे सी वी की वैल्यू पुट कर सकते हैं R upon gamma minus one, यहाँ पे क्या है D T. Okay, D T को हम क्या लिख सकते हैं, T two minus T one, T two minus T one. So यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, one upon gamma minus one N R T two minus N R T one. Okay, N R T two किसके इक्वल होता है, yes P V is equal to N R T होता है। इसका मीनिंग क्या है, one upon gamma minus one P two V two minus P one V one. Okay, so ये होता है आपके पास work done in case of reversible adiabatic expansion हो या कंप्रेशन हो। ओके, reversible adiabatic process है तो आपके पास क्या होगा, W is equal to one upon gamma minus one P two V two minus P one V one. आप देख सकते हो कि अगर आपको पी वी की टर्म्स में दिया हुआ है तो आप ये लगा दो, अगर आपको टेम्परेचर दिया हुआ है तो आप ये लगा दो। ओके, वो आपकी मर्जी है, जो भी आपको क्वेश्चन में गिवन होगा आप उसके अकॉर्डिंग फॉर्मुला लगा दोगे। मैं आपको ना कुछ नहीं करना, आप सिर्फ ये याद रखो कि डी क्यू की वैल्यू जीरो होती है, आप वहाँ से निकाल ही लोगे, आप वहाँ से निकाल ही लोगे अगर आपको सी वी की वैल्यू पता चल गई। सी वी क्या होता है, R upon gamma minus one, आप यहाँ से बड़े आराम से निकाल सकते हो। ओके, सो अगर हम रिवर्सिबल, रिवर्सिबल आइडिया की बात कर रहे हैं तो आपके पास डी यू एंड डब्ल्यू ये किसके इक्वल आ गया, one upon gamma minus one P two V two minus P one V one. जो डी क्यू होते हैं वो किसके इक्वल होते हैं, जीरो के इक्वल। डी क्यू किसके इक्वल होता है, जीरो के इक्वल। एंड डी एच किसके इक्वल होते हैं, N C P D T. D H किसके इक्वल होता है, N C P D T के। ओके, सो आप ये सारे फॉर्मूलाज आपने याद रखने हैं रिवर्सिबल आइडिया के, ये हाँ ये आपके पास आ गए। अब हम बात कर रहे हैं Irreversible आइडिया की। ओके, अगर हम बात करें Irreversible आइडिया तो Irreversible आइडिया में क्या होगा, बस Irreversible आइडिया में तो हमने कुछ भी नहीं करना, जैसे हमने इरिवर्सिबल आइसो किया था वैसे Irreversible आइडिया, Irreversible आइडिया में क्या हो जाएगा, D U is equal to W तो है ही हमारे पास। ओके, डी यू किसके इक्वल है, सी वी डी टी के इक्वल है, तो हम इसको N C V T two minus T one लिख सकते हैं। इसको क्या लिखेंगे अब, डब्ल्यू को, डब्ल्यू को हम minus P external D V ही लिखेंगे, minus P external D V ही लिखोगे, इसको आप पी इंटरनल नहीं लिख सकते क्योंकि मैंने बताया था इरिवर्सिबल में P external and P internal different होते हैं। ओके, पी एक्सटर्नल क्या होता है आपके पास, फाइनल वाला प्रेशर। अगर आपको दो प्रेशर्स दिए हुए हैं तो आपने पी एक्सटर्नल वो लेना है जो आपको दिया हुआ है, अदरवाइज आपने पी एक्सटर्नल क्या लेना है, आ, पी एक्सटर्नल क्या लेना है, आपने फाइनल प्रेशर लेना है। Okay, N C V T two minus T one is equal to minus P external D V आ गया। अब आप यहाँ से कुछ भी निकाल सकते हो, जैसे N C V T two minus T one है, आप इसको क्या लिख सकते हो, minus P two V two minus V one. Okay, P two को आप क्या लिख सकते हो, minus R T two upon V two, V two minus V one. इसको आप क्या लिख सकते हो, minus R T two one minus V one upon V two. Means आप कैसे भी करके चेंज कर सकते हो, प्रोवाइडेड आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग आप इसको चेंज कर सकते हो। बस आपको याद क्या रखना है कि डी यू की value N C V D T होती है, N C V D T को आप T two minus T one लिख लोगे। यहाँ पे आपने पी एक्सटर्नल ही यूज़ करना है, आपने सिर्फ पी इंटरनल नहीं बनाना इसको। ओके, सो ये था हमारा इरिवर्सिबल आइडिया का। डी यू इसके इक्वल है, डब्ल्यू के इक्वल है, डी क्यू तो जीरो ही होगा आपके पास, जो डी एच है वो आपके पास N C P D T ही होगा। ओके, सो ये था हमारा इरिवर्सिबल आइडिया। आपने सारा कुछ याद रखना है, सारा कुछ याद रखना है, बेशक वो reversible idea, reversible idea and irreversible idea. अगर हम बात करें, अगर हम एक बॉक्स में बंद कर देते हैं, जो भी हमने स्टडी किया है एक बॉक्स में बंद कर देते हैं। अगर आप डी, डब्ल्यू की बात करो, D U is equal to W होता है, D U is equal to W होता है, so D U is equal to W होता है। रिवर्सिबल एडियाबैटिक में क्या आया था, one upon gamma minus one, P two V two minus P one V one. यहाँ पे आप सिंपली लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो कि जो डी यू है वो डब्ल्यू के इक्वल है, मीन्स जो आपके पास C V T two minus T one है, N C V T two minus T one है, वो किसके इक्वल है, minus P two V two minus V one. Okay, अगर हम डी क्यू की बात करें वो जीरो होता है, जीरो होता है। अगर हम डी एच की बात करें वो N C P D T होता है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी N C P D T ही होता है। ओके, सो मीन्स हमने एक बॉक्स में बंद कर दिया किसको, रिवर्सिबल आइडिया को एंड इरिवर्सिबल आइडिया को। अब देखो अगर हम कंपैरिजन करें, यस, अगर हम कंपैरिजन करें आइसो का एंड एडिया का, अगर आप कंपैरिजन कर रहे हो आइसो का एंड आइडिया एडिया का, तो आप देखो जैसे हमारे पास कोई भी ए है, कोई भी सिस्टम स्टेट है ए, आप ए स्टेट से बी स्टेट में जा रहे हो वाया आइसोथर्मल। ओके, आपके पास क्या है, रिवर्सिबल आइसोथर्मली जा रहे हो आप, एंड ए से सी जा रहे हो आप रिवर्सिबल एडिया, रिवर्सिबल एडियाबैटिकली आप ए से सी जा रहे हो। ओके, सो अब देखो जैसे आप ए से बी जा रहे हो, ए पे आप सपोज कर लो आपके पास जो प्रेशर है वो पी वन है, वॉल्यूम we one है एंड टेम्परेचर टी वन है। ओके, सो यहाँ पे आप सपोज कर लो T one, P one, sorry P two, V two, T two. Okay, यहाँ पे आप कर लो P three, V three and T three. अब आप देखो जब आप आइसोथर्मली जाओगे, जब आप आइसोथर्मली जाओगे तो आपका जो टेम्परेचर है वो तो सेम ही रहेगा, वो तो आप टी वन ही रखोगे ना टेम्परेचर। सो जो आप, जब आप रिवर्सिबल एडियाबैटिक कर रहे हो, हम एक्सपेंशन कर रहे हैं, ओके, एक्सपेंड कर रहे हैं अपनी गैस को। अगर आप एक्सपेंशन कर रहे हो तो जो आपका टी, यहाँ पे आप टी टू ले लो, ओके, टी टू ले लो, क्योंकि आपने, हमने टी वन ले लिया, टी टू ले लिया। जो टी टू होगा, जो टी टू होगा वो तो क्या होगा, लेस होगा टी वन से, क्योंकि हमें पता है रिवर्सिबल एरिया में, रिवर्सिबल एरिया में क्या होता है, अगर आप एक्सपेंशन कर रहे हो तो हमेशा जो टेम्परेचर है वो कम होता है, तो टी टू तो हमेशा टी वन से ग्रे-, कम ही होगा, ओके, टी टू हमेशा टी वन से कम होगा। अगर आप देखना चाहते हो कि आपने प्रेशर तो सेम रख लिया, आपने प्रेशर तो सेम रख लिया, आप वॉल्यूम में देखना चाहते हो कि वॉल्यूम we iso का ज़्यादा होता है या फिर वी एडिया का ज़्यादा होता है, ओके। सो अगर आप रिवर्सिबली कर रहे हो, अगर आप आइसोथर्मली कर रहे हो, आइसोथर्मली आप क्या ले सकते हो, P V is equal to constant लेते हैं हम, P V is equal to constant लेते हैं। सपोज प्रेशर आपका सेम है, पी एफ ये आपका प्रेशर है जो सेम है, यहाँ पे क्या है पी वन है, जो आपका प्रेशर आइसोथर्मल में हो रहा है वही आपका प्रेशर, अ, एडियाबैटिक में हो रहा है, ओके। पी एफ जो आपका यहाँ पे है, हमने इसको we iso ले लिया, इसको हमने वी एडिया ले लिया, ओके। सो अगर हम अब लगाते हैं P V is equal to constant, P V is equal to constant लगाते हैं in case of A B, अगर हम ए बी की बात कर रहे हैं, ओके। सो इसका मीनिंग क्या है कि जो पी वन we one है वो किसके इक्वल है, P F V iso, P F V iso के इक्वल है। यहाँ से P one upon P F किसके इक्वल आ गया, V iso upon V one, okay. अगर आप बात कर रहे हो ए सी की, अगर हम ए सी की बात कर रहे हैं तो आपके पास क्या होगा, हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, poisson equation लगाएंगे, P V raise to power gamma is equal to constant, okay. So means P one V one raise to power gamma किसके इक्वल है, P F, P F V adia raise to power gamma, okay. So means आपके पास यहाँ से P one upon P F किसके इक्वल आ गया, V one upon V adia का गामा, ओके। सो ये आपके पास इसके इक्वल आ गया। अब अगर आप लोन लेके करो, अगर आप लोन लो तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ln of P one upon P F is equal to ln of V iso upon V one, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ln of P one upon P F is equal to gamma ln of V one upon V adia, okay. So अगर आप इन दोनों को कंपैरिजन करो, लेफ्ट हैंड साइड तो सेम ही है, सो मीन्स हमारे पास क्या आ गया, ln of V iso upon V one is equal to, यहाँ पे मैंने P one upon P F is equal to, यहाँ पे पी वन लिखा है, सो यहाँ पे वॉल्यूम भी क्या आएगा, P one V one is equal to P F V iso. So आपके पास क्या आ गया, P one upon P F is equal to V iso upon V one, P one upon P F is equal to V, यहाँ पे वी एडिया आएगा ऊपर, ये मैंने गलती कर दी, नीचे we one आएगा, ओके, वी एडिया नीचे आएगा V one. So means ln of V one V iso upon V one is equal to gamma ln of V adia upon V one. So यहाँ से आपको देख के क्या पता चलता है, मीन्स जो ln of V iso upon V one है वो किससे ज़्यादा है, ln of V adia upon V one से, क्योंकि ये गामा से मल्टीप्लाई हो रहा है। सो मीन्स लोन ऑफ, आप यहाँ से क्या लिख सकते हो कि जो V iso upon V one है वो किसके, किससे ज़्यादा है, V adia upon V one से। इसका मीनिंग क्या है कि V iso is greater than V adia. Okay, अगर आप पी एफ सेम ले रहे हो कि आइसोथर्मल में एंड आपके पास क्या है एडिया में, जो प्रेशर चेंज होके बन रहा है, फाइनल प्रेशर बन रहा है वो क्या है, सेम है P F P F. So means अगर हम पी वी डायग्राम ड्रॉ करें, पी वी डायग्राम ड्रॉ करें, सो अगर हम ड्रॉ करें, ये आइसोथर्मल वाली कर्व होगी, ये आपके पास एडिया वाली कर्व होगी। ओके, ये एडिया वाली कर्व होगी। सो आपने क्या करना है, प्रेशर सेम बनाना है। प्रेशर सपोज आपने इतना रखना है, ओके, प्रेशर सपोज हमने इतना रखना है। सो आपको इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करना पड़ेगा, मीन्स ये थोड़ा सा ना आप अच्छे से ड्रॉ कर लेना। ये यहाँ पे आ गया, मीन्स ये किसका है आपके पास, वी एडिया, ये क्या है आपके पास, वी आइसो। सो कौन सा ज़्यादा है, वी आइसो ज़्यादा है ना वी एडिया से। आपने फाइनल प्रेशर है, ये पी एफ है, ये आपके पास क्या है, पी वन है। ओके, ये आपके पास इनिशियल स्टेट का है, ए स्टेट का पी एफ सेम है, और आपके पास क्या आ गया, V iso is greater than V I, V adia. अब अगर हम बात करें, ये तो हो गया आपके पास P, V iso and V adia की। अगर हम बात करें P iso and P adia की, यस आप सिमिलरली प्रूव कर सकते हो, वो मैं चलो करके नहीं दिखा रही, आप सिमिलरली बता सकते हो कि जो आपके पास पी आइसो होता है ना, हमने देख लिया वी आइसो किससे ज़्यादा होता है, वी एडिया से। सिमिलरली पी आइसो किससे ज़्यादा होता है, पी एडिया से। ओके, जैसे आपने V iso V adia prove किया है, वैसे ही आप P iso P adia prove कर सकते हो। आप क्या कर लेना, जो वी एफ है वो सेम रख लेना। ओके, वी एफ सेम रख लेना आप। सिमिलरली आप क्या करोगे, यहाँ से पहले P V is equal to constant लगाओगे in case of A B. Okay, P V is equal to constant, P V raise to power gamma is equal to constant लगाओगे आप in case of A C. आपके पास क्या आ जाएगा, P iso greater than P adia आ जाएगा। आपके पास जो वॉल्यूम होगा वो कांस्टेंट हो जाएगा। ओके, वॉल्यूम सेम हो जाएगा, कांस्टेंट नहीं, वॉल्यूम सेम हो जाएगा, आइसोथर्मल का भी एडिया का भी। ओके, जो फाइनल वॉल्यूम है वो सेम हो जाएगा। अब देखो जो आपके पास वर्क डन है, अगर हम वर्क डन की बात करें, जैसे देखो आपके पास वर्क डन होता क्या है, ये पीवी कर्व है, ये पीवी कर्व है। ओके, आपके पास ये आइसो है, ये एडिया है। ओके, ये जो आप, ये जो मैं बोल रही हूँ वर्क डन, वर्क डन होता क्या है, area under the PV curve. Okay, इस पीवी कर्व के अंडर कितना एरिया है, इस पीवी कर्व के अंडर कितना एरिया है। अब देखो यहाँ पे आपके पास है, सपोज ये ए पॉइंट है, ये बी है, ये सी डी ई। अब देखो जो आपके पास डब्ल्यू आई, डब्ल्यू आपके पास आइसो है, डब्ल्यू आइसो किसके इक्वल है, एक्सपेंशन कर रहे हैं, सो मीन्स यहाँ पे माइनस डब्ल्यू आइसो आ जाएगा। ओके, माइनस डब्ल्यू आइसो किसके इक्वल है, A B D E, A B D E. और अगर हम बात करें माइनस डब्ल्यू एडिया की, अगर हम बात करें एडिया की, तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, A C D E, A C D. So आपके पास कौन सा ज़्यादा है, ऑब्वियसली माइनस डब्ल्यू आइसो ज़्यादा है, इसके अंडर ज़्यादा एरिया है in comparison to this area. So आपके पास जो माइनस डब्ल्यू आइसो होता है वो हमेशा ज़्यादा होता है माइनस डब्ल्यू एडिया से।
Minus W iso हमेशा ज़्यादा होता है माइनस डब्ल्यू आइडिया से। ओके, आइसोथर्मल जो वर्क होता है वो हमेशा ज़्यादा होता है एडियाबैटिक वर्क से। अब हम प्रूव कर रहे हैं कि जो इरिवर्सिबल वर्क होता है वो हमेशा जो रिवर्सिबल वर्क होता है वो हमेशा ज़्यादा होता है इरिवर्सिबल वर्क से। ओके, सो अब हम प्रूव कर रहे हैं कि जो आपके पास रिवर्सिबल आइसो में वर्क होगा वो हमेशा ज़्यादा होता, ज़्यादा होगा, work in reversible iso is always greater than irreversible iso. Okay, work in reversible iso is always greater than irreversible iso. अब देखो जो work done in reversible iso होता है, रिवर्सिबल आइसो में वर्क डन कितना होता है, डब्ल्यू, ये किसके इक्वल होता है, minus R T ln of V two upon V one, यही होता है ना। अब अगर आप इरिवर्सिबल आइसो की बात कर रहे हो, इरिवर्सिबल आइसो, इसमें वर्क डन किसके इक्वल होता है, इसमें वर्क डन किसके इक्वल होता है, minus P external D V. Okay, minus P external D V ही लिखते हैं, means minus P two V two minus V one. Okay, इसका मीनिंग क्या है, अगर हम टी की टर्म्स में देखना चाहते हैं, पी टू को हम क्या लिख लेंगे, minus R T two upon V two, V two minus V one. Okay, so अब देखो आपके पास हम एक्सपेंशन का कर रहे हैं, एक्सपेंशन का केस कर रहे हैं अगर हम, तो आप क्या लिखोगे, माइनस डब्ल्यू। हम प्रूव क्या करना चाहते हैं कि जो माइनस डब्ल्यू रिवर्सिबल है वो ज़्यादा है माइनस डब्ल्यू इरिवर्सिबल से। ओके, हम यही प्रूव करना चाहते हैं। इसका मीनिंग क्या है, हम क्या प्रूव करना चाहते हैं कि minus W reversible minus minus W irreversible is greater than zero, हम यही प्रूव करना चाहते हैं। सो अब देखो माइनस डब्ल्यू रिवर्सिबल क्या है, माइनस डब्ल्यू रिवर्सिबल क्या है, माइनस डब्ल्यू रिवर्सिबल अगर हम बात करें R T ln of V two upon V one. Okay, अगर हम बात करें इसकी, ये क्या है आपके पास, minus R T two upon V two, V two minus V one. ये मैंने क्या किया, मैंने माइनस डब्ल्यू लिया है। ओके, ये डब्ल्यू है, सो माइनस डब्ल्यू क्या हो गया, R T two upon V two, V two minus V one. So अब देखो ये we to मैं अंदर ले गई, ये we to अगर मैं अंदर लेके जाऊँगी तो यहाँ पे वन आ जाएगा, यहाँ पे V one upon V two आ जाएगा। ओके, सो अगर हम बात करें आर टी लोन, आपने क्या किया, आपने अंदर एक बार वन ऐड कर दिया और एक बार सब्ट्रैक्ट कर दिया। Okay, one minus one plus V two upon V one, V two upon V one. Okay, so ये आपने कर दिया। अब देखो जो ln of one plus x होता है ना, ln of one plus x, ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल्स टू एक्स ही होता है। Okay, ln of one plus x is approximately equals to x. So हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, one plus V two upon V one minus one, one plus x का मीनिंग क्या है, अब यहाँ पे एक्स क्या हो गया, V two upon V one minus one. So हम क्या लिख सकते हैं, R T V two upon V one minus one लिख सकते हैं ना, क्योंकि एक्स क्या है यहाँ पे वन प्लस एक्स बोल रही हूँ ना मैं, इसको आप ऐसे लिख लो one plus V two upon V one minus one. तो ये, ये क्या है आपके पास x. Okay, V two upon V one minus one क्या है आपके पास एक्स। सो ये इसके इक्वल आ गया minus R T two one minus V one upon V two. Okay, Minus R T two one minus V one. अब देखो, अब हमने यहाँ से करना है। अब अगर हम नेक्स्ट स्टेप करें, देखो क्या आ जाएगा। यहाँ पे क्या है आपके पास, minus R T V two upon V one minus one minus R T two one minus V one upon V two आ गया। सो देखो, अगर आप यहाँ पे आर जो टी टू है वो टी के इक्वली ले रहे हो तो आपके पास क्या आ जाएगा, R T V two upon V one, R T अगर आप कॉमन ले लो, V two upon V one minus one minus one plus V one upon V two, आपके पास ये आ गया। अब देखो अगर आपने V one V two LCM ले लिया तो आपके पास क्या आ जाएगा, वी वन वी टू, यहाँ पे ऊपर क्या आ जाएगा, V one square plus V two square minus two V one V two. ये क्या है आपके पास, ऊपर क्या बन जाएगा, V one minus V two का whole square divided by V one V two. अब देखो ये तो हमेशा हमेशा आपके पास पॉजिटिव ही आएगा ना, क्योंकि ये नीचे तो डिनोमिनेटर तो we one है we to है, ये तो हमेशा पॉजिटिव आएगा क्योंकि ये तो वॉल्यूम ही है। ऊपर क्या आ जाएगा, V one minus V two, आपने डिफरेंस करना है और उसका स्क्वायर है, स्क्वायर तो हमेशा पॉजिटिव होता है। सो मीन्स आपके पास क्या आ गया, जो हम प्रूव करना चाहते थे, माइनस डब्ल्यू जो आपने लिया था रिवर्सिबल माइनस डब्ल्यू इरिवर्सिबल, ये आपके पास क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। मीन्स क्या है कि डब्ल्यू रिवर्सिबल हमेशा ज़्यादा होता है डब्ल्यू इरिवर्सिबल से। सो अब आप देखो हमने पहले ये भी प्रूव कर दिया कि आइसो हमेशा ज़्यादा होता है एडिया से। ओके, सो मीन्स अब हम क्या लिख सकते हैं, in case of expansion, in case of expansion हम क्या लिख सकते हैं, माइनस डब्ल्यू, माइनस डब्ल्यू किसका, रिवर्सिबल, किसका, आइसो का, हमेशा ज़्यादा होगा किससे, माइनस डब्ल्यू रिवर्सिबल एडिया से, माइनस डब्ल्यू रिवर्सिबल एडिया से हमेशा ज़्यादा होगा। और हम इसको क्या लिख सकते हैं कि minus W irreversible iso greater than minus W irreversible adia. आप इन दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं कर सकते, इन दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता कि रिवर्सिबल एडिया ज़्यादा होगा या इरिवर्सिबल आइसो ज़्यादा होगा। इन दोनों में आप अपनी मर्जी से कंपैरिजन नहीं कर सकते कि हाँ ये हमेशा ज़्यादा होगा, इन दोनों में आप नहीं बता सकते। बट आप किससे बता सकते हो कि जो रिवर्सिबल आइसो होगा, रिवर्सिबल आइसो हमेशा ज़्यादा होगा रिवर्सिबल एडिया से, रिवर्सिबल आइसो हमेशा ज़्यादा होगा इरिवर्सिबल एडिया इरिवर्सिबल आइसो से, रिवर्सिबल आइसो हमेशा ज़्यादा ऑब्वियसली इरिवर्सिबल से तो होगा ही। ओके, सो रिवर्सिबल आइसो आपके पास रिवर्सिबल एडिया से ज़्यादा होगा, ये हमने पहले बता दिया, आइसो का हमेशा ज़्यादा होता है एडिया से। सो अब देखो अगर आप करना चाहते हो कंप्रेशन, कंप्रेशन में क्या हो जाएगा, कंप्रेशन में उल्टा हो जाएगा। ये आप, ये हम किसकी बात कर रहे थे, एक्सपेंशन की। रिवर्सिबल कंप्रेशन में क्या हो जाएगा, आप बस साइन ऐसे लगा देना, कंप्रेशन में हमेशा उल्टा उल्टा हो जाएगा। ओके, कंप्रेशन में क्या होता है आपके पास, इरिवर्सिबल में सबसे ज़्यादा होता है, आप इसको क्या लिख सकते हो, रिवर्सिबल आइसो, यहाँ पे क्या आ जाएगा रिवर्सिबल एडिया, यहाँ पे क्या आ जाएगा इरिवर्सिबल आइसो, यहाँ पे क्या आ जाएगा इरिवर्सिबल एडिया। ओके, सो आपके पास अगर क्वेश्चन आता है तो आपने ध्यान में रखना है, एक्सपेंशन पूछा है कि कंप्रेशन पूछा है। एक्सपेंशन में हमेशा रिवर्सिबल आइसो का ज़्यादा होगा, रिवर्सिबल आइसो में मैक्सिमम वर्क डन होता है। Okay, in case of expansion अगर आप एक्सपेंशन कर रहे हो तो रिवर्सिबल आइसो में मैक्सिमम वर्क डन होता है। अगर आप कंप्रेशन कर रहे हो तो आपके पास जो मैक्सिमम वर्क होगा वो किसमें होगा, इरिवर्सिबल एडिया में। ओके, सो ये आपने ध्यान में रखना है। अब अगर हम बात कर रहे हैं, आपके पास जैसे चार प्रोसेसेस होती हैं, हमने दो स्टडी की हैं, हमने क्या स्टडी किया है? Iso and adia, iso and adia. Okay, ये कौन सी, ये पी है, ये वी है, ये कौन सी होती है कि जो आपके पास प्रेशर है वो कांस्टेंट ही है। ये क्या है आपके पास? आइसोबारिक। आइसोबारिक बोलते हो ना, आइसोबार का मतलब क्या है? Pressure constant. ये क्या है आपके पास? आइसोकोरिक। आइसोकोरिक का मीनिंग क्या है कि यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है। यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट होगा, वहाँ पे तो कोई वर्क ही नहीं होगा, क्योंकि वर्क डन किसके इक्वल होता है? Minus P D V. D V क्या है? जीरो है। सो मीन्स वर्क डन भी जीरो है। आइसोकोरिक में तो कोई वर्क डन होता ही नहीं है। सो अगर आप देखना चाहते हो कि वर्क डन किसमें सबसे ज़्यादा होता है, किसमें सबसे, तो किसमें सबसे ज़्यादा होगा, जिसमें एरिया अंडर द कर्व सबसे ज़्यादा होगा। एरिया अंडर द कर्व किस, किसमें ज़्यादा है? आइसोबारिक में ज़्यादा। आइसोबारिक में ये सारा एरिया आ गया, आइसोथर्मल में ये सारा एरिया आ गया, एडिया में ये सारा एरिया आ गया, इसमें तो कोई एरिया ही नहीं है बेचारे में आइसोकोरिक में तो। ओके, सो आपके पास आप लिख सकते हो कि आइसोबारिक में, फिर आइसोथर्मल में, फिर एडिया में, फिर आइसोकोरिक में। अगर आपसे वर्क डन पूछा जाता है किसमें सबसे ज़्यादा होता है, ये पहले क्वेश्चन आया हुआ है, आइसोबारिक में सबसे ज़्यादा होता है, फिर आइसोथर्मल में, फिर एडिया में, फिर आइसोकोरिक में। ओके, सो ये आपने प्लीज़ ध्यान में रखना है किसमें वर्क डन ज़्यादा होता है। एक्सपेंशन का केस याद में रखना है, कंप्रेशन का केस याद में रखना है, और ये आपने चारे प्रोसेसेस का केस याद में रखना है, और आपने सारे फॉर्मूलाज ध्यान में रखने हैं। रिवर्सिबल आइडिया में हमारे पास क्या आया था? यस, रिवर्सिबल आइडिया में किस, किस, किसके इक्वल आया था? जो आपका वर्क डन था वो किसके इक्वल था? One upon gamma minus one, P two V two minus P one V one. Okay, सारे आपके जो रिजल्ट हैं ना वो ध्यान में होने चाहिए, क्योंकि जो आपके पास न्यूमेरिकल आएगा, अगर आपके रिजल्ट याद है तो न्यूमेरिकल हो जाएगा। सारे रिजल्ट बिल्कुल टिप्स पे होने चाहिए। ओके, मैं, मैंने है क्या थर्मो में कुछ भी नहीं है। अगर आपको क्वेश्चन देख के, क्वेश्चन में ना आपने फर्स्ट लाइन भी लिख ली ना, अगर आपने एक लाइन भी लिख ली थर्मो के क्वेश्चन में तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अगर आपने कुछ लिखा ही नहीं तो आपका क्वेश्चन नहीं सॉल्व होगा, बे-, बेशक आप कितना भी दिमाग लगा लो। ओके, सो थर्मो में ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पेन चलाना, पेन चलाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है थर्मो में। ओके, सो आप ना जैसे ही क्वेश्चन पढ़ रहे हो वैसे ही कुछ ना कुछ लिख के देखो उसके बारे में। अगर आपको कुछ भी नहीं पता ना उसके बारे में, मीन्स अगर आपको एक सिंगल लाइन भी पता है वही लिख के देखो, वही लिख के देखो, आपसे ना क्वेश्चन हो जाएगा। ओके, सो थर्मो में जितने भी हमने क्या किया है, reversible iso, irreversible iso, reversible adia, irreversible adia, चार टॉपिक्स हो गए हमारे। ओके, वैसे हमने जो आइसो के अकेले क्वेश्चन थे वो हमने कर लिए थे, लेकिन मिक्स नहीं किए। रिवर्सिबल आइसो के एंड एडिया के जो हमारे मिक्स क्वेश्चन है वो रहते हैं, और एडिया के अकेले तो रहते ही हैं। ओके, सो ये जो क्वेश्चन है ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, बिकॉज अगर क्वेश्चंस करने लगे क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा हैं, क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा है, अगर हम क्वेश्चंस करने लगे ना तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। ओके, सो आप ना अब आज का दिन, आज का दिन आप पिछली वीडियो भी रिवाइज करो, सो that आप कल जो आइसो एंड एडिया के जो कंबाइंड क्वेश्चन है वो हम कर सकें। ओके, सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए जिसमें हमने क्या किया, reversible adia and irreversible adia के बारे में किया, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड मैक्सिमम शेयर कीजिए। Thank you.